त्रेन के पट्रियों के आसपास आखिर कंकड क्यों डाला जाता हैं? और इससे समझने से पहले हमें रेल्वे के ट्रेग को समझ लेना चाहिए रेल्वे के ट्रेग जो कि सिधी होती है और उसके कुछ-कुछ दूरियों में जो की आयताकार लगडी या सिमेंट के सिल्लियां डाले जाते ही और इस सिल्लियों को जो की स्लीपर कहां काता है और इन स्लीपर के बीचों बीच में जो की कंकर डाले जाते ही या कहदे गिट्टी डाले जाते ही जिसे बलाष्ट या बिलेष्ट कहते हैं और यह जो बिलेष्ट या बलाष्ट या विरकादे जो कंकड़ है वहां उस रेलवे ट्रेक के लिए इस्प्रिंग का काम करता है यह काम इस तरह से करता है जब ट्रेन इस्पिड से उस ट्रेक से गुजरते हैं तब ट्रेन की भाल की वज़ा से जो पट्रिये हैं वह निचे की और दब जाते हैं और ट्रेन की गुजड़ जाने के बाद वह पट्री पुना अपनी जगा में वापस आ जाते हैं जिसके वज़ा से उस ट्रेन पर बहुत ही जादा कमपड़ होता है और कमपड़ में वह जो बलास्ट है या जो गि पट्री इधर उधर नहीं ख़सकर दूसरा नम्मर लिए कि अगर बात करें तो ट्रेन की वजन जो की बहुत ही जाद होता है और जब वजन है तब वह ट्रेक में अगर चलता है तो गर्मियों के दिनों में जो पट्री है वह फैल जाते ही और सर्दियों की जैगा में वह फिर से सुकर जाते ही और इसी फैला और सी कोडने को बचाए रखने के लिए उस ट्रेक पर गिट्टिया डाले जाते ही जिसके वज़ा से जो ट्रेन है वो अपनी ट्रेक पर ही रहते हैं और ट्रेक क कि भार को संतुलित करता है जब ट्रेन पट्रियों पर चलता है तो पट्रियों का भार जो की सिल्लियों में जाते हैं और सिल्लियों का भार जो की गिट्टी में चले जाते हैं तो जो ट्रेन की भार है वहाँ पट्री से जादा गिट्टियों पर पड़ता है इस तरह से वहां बेसाई ही टाइप में कटै रहता है। जिसके वझा से जब उसे रखा जाता है तो वह फिक्स रहता है। लेकिन फिक्स होते होते भी उसपर गेप रहते हैं, और जब ट्रेल स्पीड से गुजरते हैं तो माँ पास आता है द्वनी और सभी द्वनी जो कि गेब जगा पर चले जाते हैं जिसके वज़ा से द्वनी को प्रदोसित होने से रोका जा सकते हैं 5 नंबर की अगर बात करें तो ट्रेल की पट्रियों की आसपास जो जाड़ियां पूब जाते हैं उसे उगने नहीं देता हैं क्योंकि आसपास पर गिट्टियां होता है तो इस तरह से जो कि कंकर डाने की फायदा है तो आई होप आप लोगों को यहां एंसर समझ आ गया होगा कि आखिर ट्रेल के पट्रियों के बीच पर गिट्टियां या कंकर क्यों डाला जाता हैं और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्राइब करें ठैंक्यू